नमस्कार, स्वागत करता हूँ आप सभी दर्शकों का हमारे यूट्यूब चैनल पर और उमीद करता हूँ कि आप सभी अच्छे हैं, स्वस्थ हैं चार जून से शनी महराज लिखेंगे आपके किसमत के सुनहेरे पन्ने चार राशी ऐसी रहेंगी जिनको जवर्दस्त लाब मिलेगा, बेजोड सफलता मिलेगी, कारे की सिद्धी होगी, सोची हुई योजनाय बनेगी और जो विलंब चल रहा है कारे उमें वो बनेगा मैं कई बार वीडियोज में बता चुका हूँ कि वक्री ग्रहे शुब हो तो अच्छा फल देता है और अशुब हो तो बुरा देता है पर शनी महराज का वक्री होना जन चार राशीओं के बारे में आज आप से चर्चा करेंगे उनके लिए बुरा नहीं है कारण यह है कि शनी वक्री भी हो रहे हैं कुम राशी में तो मकर राशी ही तो है उससे पहले नमबर पर मकर के बाद कुम बाती है तो एक तरीके से इनका वक्री होना अपनी ही राशी की तरफ देखना तो हुआ और यहां पर कुछ राशीयों के लिए अच्छा नहीं है तो जिन राशीयों के लिए अच्छा नहीं है उनकी चर्चा कभी और एकाथ दिन बाद आपसे चर्चा करेंगे परंदू आज तो वो चार राशी वाले अपना फल सुन लें जिनके लिए अत्यंतलाप प्रत रहेगा मैं अभी बॉंबे में उपस्तित हूँ 31 मई को भी हूँ 1 मई को हूँ आप मुझे मिल सकते हैं एक जून को हूँ आप मेरे से मिल सकते हैं कुली बनाने दिखाने के लिए और साथ में हमारे यूट्यूब चैनल को अवश्य सब्सक्राइब करें हमारे बैल आइकन के बटन को दबाएं हमारे फेस्बुक पेज S24 को फॉलू करें ताकि तुरंत और जल्दी नए नए नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके तो आईए दोस्तों वीडियो के शुरुआत करते हैं और आपको बताते हैं कौन सी वो राशियां हैं जिनके भाग्य की किस्मत एकदम जवरदस परचम लहराएगी जिनके कारे की सिद्धी होगी जिनकी सोची हुई योजनाएं सही रूप में क्रियानवित होगी तो मैं आपसे बात करना चाहता हूँ सबसे पहले वरशवराशी के बारे में जितने भी दर्शा के समय मुझे वरश राशी के सुन रहे हैं आप ध्यान से सुनना शनी देव जी हाँ जो एक ऐसे ग्रह हैं जिनका हमारे जीवन में बहुत जादा प्रभाप पड़ता है शु प्रद बन रही है क्योंकि शनी देव वक्री जरूर हो रहे हैं पर इनका वक्री होना आपके सुक साधनों के लिए आपके धन के लिए आपकी कारेशेली के लिए आपके बिगड़े हुए काम के लिए योजनाओं के लिए बड़ा ही अच्छा रहेगा यह मैं आपको इस प ब्रशब राशी से तालुकात रखती हैं तो इसलिए ये विशेश जो फल है ब्रशब राशी का है इसके लावा आपको भाग्य के उन्नती के मार्ग भी यहाँ पर बनेंगे जांगो में घुटनों में दर्द की शिकायत वो भी बढ़ेगी ऐसा भी एक योग दिखाई देता है तो भाग्य भी प्रभावित होगा साथ में करम की गती भी मजबूत होगी परंतु स्वास्त में जो पैरो का पेट से नीचे का पोर्शन है उसमें तकलिफ दिखाई देती है बागे शनी वाराज एक्षष नाम का रायोग बना कर अभी बैठे हुएं कुम राशी में और आपके केंद्र में हैं दसम भाव पर तो अच्छा रहेगा आपके लिए इनका बुरा फल नहीं दिखाई देता अब बात करते हैं नेक्स राशी के राशी का नाम रहेगा मि जे मिथुन के सुनने हैं आपके लिए इस वक्री शनी का जो की चार जून को आधी रात को और आये लगवक तीन बजे के असपास चार जून की आधी रात का मतलब हो गया कि पांच की अर्ली मॉर्निंग और चार की रात आपको विशेश रूप से फल मिलेगा आपकी जौब में धार्मिक जीवन में आपकी रिसर्च में आपके कारियों को ले करके जिन कारियों को बहुत ज़्यादा तनाव चल रहा है वो काम आपके यापर सिद्ध होंगे योजनाएं सही रूप में क्रियानवित होंगे कुछ रुका हुआ फसा हुआ धन आपको वापस प्राप्त होगा ऐसा भी एक ग्रह गोचर बन रहा है तो कुल मिलाकर कि ये कहा जा सकता है कि जो मिथुन राशी है वो काफी प्लस में रहने जा रही है और देव गुरू ब्रस्पती स्वेम अमीन राशी में बैटे हैं हन्स नाम का राजयोग बना करके तो ये भी आपके लिए सपोर्टिव हैं काफी लाब दायक हैं तो दोस्तों ये बन रहा है आपका ग्रे कोचर भाग्ये के लिए आपके करम के लिए आपकी योजनाओं के लिए और साथ में पिताके सुख के लिए ये मैं आप से कहना चाहता हूं उत्तम विद्या का लाप्राप्त होगा कोई विद्या में विगन चल रहा है किश्वी रूप में तो वो भी दूर होगा ऐसी परिष्टितियां है अब जो नेक्स आशी रहेगी उसका नाम है तुला जितने भी दर्शक मुझे अब तुला के सुन रहे हैं आपकी जो ग्रहगती है उसके अनुसार जो विशेश फल चार जून की आदी रात से शनी का आपको मिलेगा वो है अक्समात धन लाब के अवसर मिलना कोई फशिवी पेमेंट मिलना सुक साधनों में बढ़ोतरी होना प्रॉपर्टी से संबंदित जो डिस्प्यूट चल रहे हैं उसका दूर होना ऐसा एक रह गोचर यह तुला के लिए बन रहा है आपकी राशी के स्वामी शुक्र बनते हैं और शुक्र के शनी घनिष्ट मित्र हैं जो पहले सोला दिन आपके लिए रहेंगे वो विशेश रूप से लाबदायक हैं इन पहले सोला दिनों में चार जून से और नेक्स सिक्स्टीन डेज जो आप करना चाहते हैं बे जिज़क हो करके कर सकते हैं विशेश रूप से प्रॉपटी से रिलेटेड लेंदेन और यदी कोई आप किसी कारे की नीव रख रहे हैं तो उस द्रिश्टीकोंड से भी समय आपके लिए अच्छा दिखाई पड़ता है दोस्तों अब बात करते हैं नेक्स राशी की और वहर आईगी मकर जितने भी मगर के जाए तक मुझे सुन रहे हैं आपके लिए स्वास्त द्रिश्टीकोंड से तो ये शनी की वक्री चाल अच्छी नहीं है परंतु धनी के लिए अच्छी है परिवार के सुख में कमी करने वाली रहेगी और साथ में वानी पर विकार देने वाली रहेगी इसलिए वानी पर सायम रखना है सोच समझ कर योजना बद तरीके से कारे करना है बहुत ज़्यादा शीगरता किसी भी कारे को लेकर के नहीं मचानी है आपको इस बात का ध्यान रखते हुए आगे बढ़ना है मगर राशी के लिए ये वक्री शनी विशेश रूप से आर्थिक सम्रदी का योग लेकर के आएंगे तो दोस्तों ये है आपका राशी फल चार राशीओं का विशेश रूप से अगर आप भी कुनली बनवाना चाहते हैं दिखाना चाहते हैं पूजा पाख या रत्प लेना चाहते हैं तो मुझे समपर कर सकते हैं एक बार पोनेह अगमी कारिकरम में उपस्तित हूँगा अभी आप से जाज़ा चाहता हूँ नमस्कार धन्यवाद आप सभी के लिए एक खुश कवरी अब नए मुंबई के शिडूल के तहट जोतिश अचारे मानवेंदर रावजी 26 मई से 3 जून तक मुंबई में उपस्तित रहेंगे कुनली तिखाने के लिए बनवाने के लिए पूजा पाट विरतनों के लिए समपर्क